Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। आज आप लोगों के लिए रेलवे NTPC परीक्षा के रिगार्डिंग मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेके आया हूं जो बहुत ही आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होने वाली है। RRB NTPC, जैसा कि आप लोगों को पता है कि RRB NTPC के सिक्स्थ फेज तक EXAM हो चुके थे और काफ़ी दिनों से बच्चे वेट कर रहे थे। बहुत सारे बच्चों का EXAM बचा हुआ है। जो लास्ट फेज है वो सेवन्थ फेज का EXAM जो पोस्टपोन कर दिया गया था ड्यू टू कोविड, सो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। एकदम कंफर्म न्यूज़ है सीबीटी एग्जाम डेट्स के regarding, group D exam date के रिगार्डिंग और आंसर की कब आएगी उसके रिगार्डिंग। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि रेलवे NTPC के जो एग्जाम्स हैं वो छः फेज कंडक्ट कर, करवा लिए गए हैं और एक फेज लास्ट फेज बचा हुआ था जो सेवेंथ फेज था। ड्यू टू कोविड बहुत ज़्यादा पेंडेमिक होने के कारण ये EXAM को पोस्टपोन कर दिया गया था। और आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ है कि आप लोग अब EXAM, जिनका भी EXAM सेवन्थ फेज़ में है, जिनका भी छः फेज़ तक EXAM नहीं हुआ है, वो फुल्ली फोकस्ड हो जाएं। उनका exam railway NTPC next month करवाने जा रही है। मैक्सिमम 99% उम्मीद है कि रेलवे जो है इस ड्यूरेशन में 20-25 जून के रिगार्डिंग आपको एक नोटिफिकेशन जारी कर दे और आपके एडमिट कार्ड भी उसके बाद जारी कर दिए जाए। एक इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग 6 जुलाई 6 जुलाई या 7 जुलाई से रेलवे NTPC के सेवेंथ फेज़ के EXAM स्टार्ट होने जा रहे हैं। RRB NTPC, जी हाँ फ्रेंड्स, RRB NTPC के सीबीटी वन के सेवेंथ फेज़ के EXAM 6 या 7 जुलाई से आपके होने जा रहे हैं। और आप लोग जो भी, जिनका भी EXAM नहीं हुआ है वो डेफिनेटली पढ़ाई पे फोकस करें और उनका EXAM 6 या 7 जुलाई से होने जा रहा है। और बात बताता हूं कि C B two exam, C B T two exam dates के रिगार्डिंग तो मैं बताना चाहूँगा कि जब सेवेंथ फेज़ का EXAM हो जाएगा, मिड जुलाई तक आपका वो EXAM कंप्लीट हो जाएगा, वो कंप्लीट कर लिया जाएगा। सेवेंथ फेज़ EXAM कंप्लीट होने के बाद आप लास्ट जुलाई या अगस्त फर्स्ट वीक में, अगस्त फर्स्ट वीक में आप आंसर की एक्सपेक्ट कर सकते हो। आपके जो आंसर की है वो अगस्त फर्स्ट वीक में डेफिनेटली आ जाएंगे। 15 अगस्त के पहले आप लोगों को, आप लोगों के पास आंसर की अवेलेबल होगा। अगर सिचुएशन काफ़ी अच्छा रहा कोविड का तो, क्योंकि आप ड्यू केस काफ़ी घटे हैं, अगर सब कुछ ठीक रहा तो आपको अगस्त फर्स्ट वीक में तक आपको आंसर की देखने को मिल जाएंगे। और इसके जो CBT 2, जो बहुत बड़ा न्यूज़ है फ्रेंड्स कि CBT 2, जी हाँ, CBT 2 EXAM अक्टूबर छः, पाँच या छः अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है। CBT 2 ये कंफर्म न्यूज़ है। CBT 2 जो है आपका जो 5 या 6 अक्टूबर से EXAM हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है। आप अब जिनका भी सीबीटी 1 हो चुका है वो आप CBT 2 पे फोकस करें। जिनका भी EXAM अच्छा गया है, चाहे वो आप EXAM अच्छा जाए या नहीं, आप नॉर्मलाइजेशन में हो सकता है कि आपका और भी EXAM जितने आप, आपने जो EXAM दिया हो उसके रिगार्डिंग आपके जो मार्क्स हो, आप अगर एक्सपेक्ट कम कर रहे हो तो नॉर्मलाइजेशन के कारण आपका बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है। तो आप अभी से अपना माइंड सेटअप ना कीजिए, आंसर की आने के बाद तो होगा ही, लेकिन पहले से भी आप प्रिपेयर रहें और फर्दर और भी एग्जाम्स हैं तो उसके लिए भी प्रिपरेशन तो करना ही है। तो CBT 2 एग्ज़ाम्स 6 अक्टूबर को आपको डेफिनेटली 5 या 6 अक्टूबर को उसके डेट फिक्स हो सकते हैं, वो जल्द ही आपको पता चल जाएगा। और बहुत सारे बच्चे GROUP D EXAM के रिगार्डिंग बोल रहे थे, तो GROUP D EXAM में बताना चाहूँगा, जी हाँ फ्रेंड्स, GROUP D EXAM 2 से 3 महीने अभी कहीं नहीं होने जा रहा है। आप अभी GROUP D EXAM 2 से 3 मंथ तक एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। ये कंफर्म न्यूज़ था जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना था। सो आप लोग 2-3 पॉइंट याद रखें कि RRB NTPC के सेवन्थ फेज़ के EXAM 6 जुलाई, जी हाँ फ्रेंड्स, से 6 जुलाई से स्टार्ट हो सकते हैं और डेफिनेटली होंगे ही। और CBT 2 EXAM अक्टूबर में एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेड है, 6 अक्टूबर, 5 या 6 अक्टूबर को CBT 2 EXAM स्टार्ट हो जाएगा। आंसर की आपको अगस्त फर्स्ट वीक में देखने को मिल सकती है और ग्रुप डी के EXAM से अभी 2 से 3 मंथ तक नहीं होने वाली है। तो ये काफ़ी अब बड़ी न्यूज़ थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी और इस न्यूज़ के रिगार्डिंग आप कोई भी शक ना रखें, आप कंफर्म न्यूज़ है, आपके एग्जाम्स होने जा रहे हैं। Thank you for watching, keep watching our videos. अगर वीडियो अच्छा लगा हो और आप वेट भी कर सकते हैं कि ये न्यूज़ कुछ ही दिनों में कंफर्म भी हो जाएगी, तो ये वीडियो शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को यूँ ही प्यार बनाए रखें। Thank you for watching, keep watching our videos.